हेलो बच्चों, आज हम अपना जो पाठ पढ़ने वाले हैं वो हमारी कक्षा बारहवीं का पाठ है। आरोह भाग दो से ये पाठ लिया गया है। ये पाठ एक कविता है और ये सूर्यकान्त त्रिपाठी निराला जी द्वारा लिखी गई है। तो बच्चों, सबसे पहले सूर्यकान्त त्रिपाठी निराला जी का जीवन परिचय मैं बताती हूँ, उसके बाद इस कविता का प्रतिपाद्य, सार और व्याख्या और प्रश्नोत्तर मैं आपको बताऊंगी। महाप्राण कवि सूर्यकान्त त्रिपाठी निराला जी का जन्म सन 1899 में बंगाल राज्य के महिषादल नामक रियासत के मेदिनीपुर जिले में हुआ था। इनके पिता राम सहाय त्रिपाठी मूलतः उत्तर प्रदेश के उन्नाव जिले के गढ़ाकोला नामक गांव के निवासी थे। जब निराला तीन वर्ष के थे तब इनकी माता का देहांत हो गया। इन्होंने स्कूली शिक्षा अधिक नहीं की, परंतु स्वाध्याय द्वारा इन्होंने अनेक भाषाओं का ज्ञान प्राप्त किया। पिता की मृत्यु के बाद ये रियासत की पुलिस में भर्ती हो गए। चौदह वर्ष की आयु में इनका विवाह मनोहरा देवी से हुआ। इन्हें एक पुत्री एक पुत्र प्राप्त हुआ। 1918 में पत्नी के देहांत का इन पर गहरा प्रभाव पड़ा। आर्थिक संकटों, संघर्षों व जीवन की यथार्थ अनुभूतियों ने निराला जी के जीवन की दिशा ही मोड़ दी। ये रामकृष्ण मिशन, अद्वैत आश्रम, बेलूर मठ चले गए। वहां इन्होंने दर्शन शास्त्र का अध्ययन किया तथा आश्रम के पत्र समन्वय का संपादन किया। सन 1935 में इनकी पुत्री सरोज का निधन हो गया। इसके बाद ये टूट गए और इनका शरीर बीमारियों से ग्रस्त हो गया। 15 अक्टूबर 1961 ईस्वी को इस महान साहित्यकार ने प्रयाग में सदा के लिए आंखें मूंद ली। इनकी साहित्यिक रचनाएं, सूर्यकान्त त्रिपाठी निराला प्रतिभा संपन्न व प्रखर साहित्यकार थे। इन्होंने साहित्य की अनेक विधाओं पर लेखनी चलाई। इनकी रचनाएं देखिए: काव्य संग्रह, परिमल, गीतिका, अनामिका, तुलसीदास, कुकुरमुत्ता, अणिमा, नए पत्ते, बेला, अर्चना, आराधना आदि। उपन्यास है इनका अलका, अप्सरा, प्रभावती, निरुपमा, काले कारनामे। कहानी है इनकी संग्रह लिली, सखी अपने घर, निबंध है प्रबंध पद्य, प्रबंध प्रतिभा, चाबुक आदि। नाटक है समाज शकुंतला, उषा अनिरुद्ध। रेखा चित्र है कुलीभाट, बेलेसुर, बिकारी और संपादन इन्होंने समन्वय पत्र तथा मतवाला पत्रिका का संपादन किया। इनकी काव्यगत विशेषता है निराला जी छायावाद के आधार स्तंभ थे। इनके काव्य में छायावाद, प्रगतिवाद तथा प्रयोगवाद काव्य की विशेषताएं मिलती हैं। ये एक और कबीर की परंपरा से जुड़े हैं तो दूसरी ओर समकालीन कवियों की प्रेरणा के स्रोत भी हैं। इनकी भाषा उर्दू में फारसी, अंग्रेजी के शब्द इस तरह प्रयुक्त हुए हैं मानो हिंदी के ही हों। तो बच्चों, ये था हमारा कवि का जीवन परिचय। अब मैं कविता का प्रतिपाद्य बताती हूँ। बादल राग कविता अनामिका काव्य से ली गई है। निराला की वर्षा ऋतु अधिक आकृष्ट करती है क्योंकि बादल के भीतर सृजन और ध्वंस की ताकत एक साथ समाहित है। बादल किसान के लिए उल्लास और निर्माण का अग्रदूत है तो मजदूर के संदर्भ में क्रांति और बदलाव। बादल राग निराला जी की प्रसिद्ध कविता है। वे बादलों को क्रांतिदूत मानते हैं।
बादल शोषित वर्ग के हितैषी हैं, जिन्हें देखकर पूंजीपति वर्ग भयभीत होता है। बादलों की क्रांति का लाभ दबे कुचले लोगों को मिलता है, इसलिए किसान और उसके खेतों में बड़े छोटे पौधे बादलों को हाथ हिला हिला कर बुलाते हैं। वास्तव में समाज की क्रांति की आवश्यकता है जिससे आर्थिक विषमता मिटे। कवि ने बादलों को क्रांति का प्रतीक माना है। तो ये बादल राग कविता का प्रतिपाद्य था। अब इसका सार बताती हूँ। कवि बादलों को देखकर कल्पना करता है कि बादल हवा रूपी समुद्र में तैरते हुए क्षणिक सुखों पर दुखों की छाया है, जो संसार या धरती की जलती हुई छाती पर मानो छाया करके उसे शांति प्रदान करने के लिए आए हैं। बाढ़ की विनाश लीला रूपी युद्ध भूमि में वे नौका के समान लगते हैं। बादल की गर्जना को सुनकर धरती के अंदर सोए हुए बीज या अंकुर नए जीवन की आशा से अपना सिर ऊंचा उठाकर देखने लगते हैं। उनमें भी धरती से बाहर आने की आशा जागती है। बादलों की भयंकर गर्जना से संसार हृदय थाम लेता है। आकाश में तैरता बादल ऐसे लगते हैं मानो वज्रपात से सैकड़ों वीर धाराशायी हो गए हों और उनके शरीर शत विशत हैं। कवि कहता है कि छोटे और हल्के पौधे हिल डुल कर हाथ हिलाते हुए बादलों को बुलाते प्रतीत होते हैं। कवि बादलों को क्रांति दूत की संज्ञा देता है। बादलों का गर्जन किसानों व मजदूरों का नवनिर्माण की प्रेरणा देता है। क्रांति से सदा आम आदमी को ही फायदा होता है। बादल आतंक के भवन जैसे ही हैं जो कीचड़ पर कहर बरसाते हैं। बुराई रूपी कीचड़ के सफाई के लिए बादल प्रलयकारी होते हैं। छोटे से तालाब में उगने वाले कमल सदैव उसके पानी को स्वच्छ व निर्मल बनाते हैं। आम व्यक्ति हर स्थिति में प्रसन्न व सुखी रहते हैं। अमीर अत्यधिक संपत्ति इकट्ठी करके भी असंतुष्ट रहते हैं और अपनी प्रियतमाओं से लिपटने के बावजूद क्रांति की आशंका से कांपते हैं। कवि कहता है कि कमजोर शरीर वाले कृषक बादलों को अधीर होकर बुलाते हैं क्योंकि पूंजीपति वर्ग ने उनका अत्यधिक शोषण किया है। वे सिर्फ जिंदा हैं, बादल ही क्रांति करके शोषण को समाप्त कर सकता है। तो बच्चों, ये कविता का सार था। व्याख्या शुरू करने से पहले अगर आपको इसका सार, प्रतिपाद्य, कवि परिचय और प्रश्नोत्तर के नोट्स बनाने हैं तो आप मेरी वेबसाइट Bhasha Gyan डॉट कॉम पर जाकर अपने नोट्स भी तैयार कर सकते हैं। अगर आपको सिर्फ इसका ऑडियो सुनना है तो आप स्पॉटिफाई और गाना डॉट कॉम पर जाकर भी इसकी ऑडियो को सुन सकते हैं। व्याख्या शुरू करती हूँ। तिरती है समीर सागर पर, अस्थिर सुख पर दुख की छाया, जग के दग्ध हृदय पर निर्दय विलप की प्रलिप्त माया। यह तेरी रणतरी भरी आकांक्षाओं से, धन भेरी गर्जन से सजग सुप्त अंकुर, उर्मे पृथ्वी के आशाओं से, नवजीवन की ऊंचा कर सिर ताक रहे हैं ए विप्लव के बादल।
शब्दार्थ देखिए इसके, तीर्थी मतलब तैरती, समीर सागर वायु रूपी जो समुद्र होता है उसको बोलते हैं समीर सागर, अस्थिर मतलब क्षणिक चंचल, दग्ध मतलब जला हुआ, निर्दयी मतलब बेदर्द, विप्लव मतलब विनाश, प्रलावित मतलब बाढ़ से ग्रस्त, रणतरी युद्ध की नौका, माया खेल, आकांक्षा कामना, भेरी नगाड़ा, सजग जागरूक, सुप्त सोया हुआ, अंकुर बीज से निकला नया पौधा, अंकुर जो मतलब बीज से नया पौधा निकल जाता है उसे अंकुर कहते हैं, और हृदय ताकता अपेक्षाओं से एक तक देखना। बच्चों इस संदर्भ देखिए पहले इसका। प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक आरोह भाग दो में संकलित कविता बादल राग से उत्कृत है। इसके रचयिता महाकवि सूर्यकान्त त्रिपाठी निराला जी हैं। प्रसंग क्या है इस पंक्तियों का? इसमें कवि ने बादल को विप्लव व क्रांति का प्रतीक मानकर उसका आह्वान किया है। व्याख्या देखिए इसकी। कवि बादल को संबोधित करते हुए कहता है कि हे कांतिदूत रूपी बादल, तुम आकाश में ऐसे मंडराते रहते हो जैसे पवन रूपी सागर पर कोई नौका तैर रही हो। यह उसी प्रकार है जैसे अस्थिर सुख पर दुख की छाया मंडराती रहती है। सुख हवा के समान चंचल है तथा अस्थायी है। बादल संसार के जले हुए हृदय पर निर्दय प्रलय रूपी माया के रूप में हमेशा स्थिर रहते हैं। बादलों की युद्ध रूपी नौका में आम आदमी की इच्छाएं भरी हुई रहती हैं। कवि कहता है कि हे बादल, तेरी भारी भरकम गर्जना से धरती के गर्भ में सोए हुए अंकुर सजग हो जाते हैं, यानी अंकुर फूट जाते हैं, यानी जो कमज़ोर व निष्क्रिय व्यक्ति भी संघर्ष के लिए तैयार हो जाते हैं। हे विप्लव के बादल, ये अंकुर नए जीवन की आशा में सिर उठाकर तुझे ताक रहे हैं, अर्थात शोषितों के मन में भी अपने उद्धार की आशाएं फूट पड़ती हैं। इसमें विशेष देखिए क्या है, बादल को कांतिदूत के रूप में चित्रित किया है, प्रगतिवादी विचारधारा का प्रभाव है, तत्सम शब्दावली युक्त खड़ी बोली है, काव्य की रचना मुक्त छंद में है, समीर सागर दुख की छाया आदि में रूपक, सजग सुप्त में अनुप्रास तथा काव्यांश में मानवीकरण अलंकार है और वीर रस का प्रयोग हुआ है। इस काव्यांश से संबंधित प्रश्न उत्तर जो कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं तो वो भी मैंने आपको दिए हैं, आप इसको पढ़ सकते हो। इसके प्रश्न भी हैं और उत्तर भी हैं। दूसरा देखिए काव्यांश, फिर फिर बार बार गर्जन, वर्षण है मूसलाधार, हृदय थाम लेता संसार, सुन सुन घोर व्रज हुंकार, अशनिपात से शापित उन्नत छत शतवीर, शत विशंत हत अचल शरीर, गगन स्पर्शी स्पर्धाधीर, हंसते हैं छोटे पौधे लघुभार, शस्य अपार हिल हिल खिल खिल, हाथ हिलाते तुझे बुलाते, विप्लव रब से छोटे ही हैं शोभा पाते। देखो बच्चों, इसका शब्दार्थ बता देती हूँ जो कठिन शब्द हैं। वर्षण का मतलब बारिश, मूसलाधार जोरों की बारिश, हृदय थामना भयभीत होना, घोर भयंकर, व्रज हुंकार मतलब वज्रपात के समान भयंकर आवाज, अशनिपात बिजली गिरना, शापित श्राप से ग्रस्त, उन्नत बड़ा, छत छत सैकड़ों, विषप्त घायल, मरे हुए, अचल पर्वत, गगन स्पर्शी, आकाश को छूने वाला, स्पर्धा धीरे आगे कर, बढ़ने की होड़ करने हेतु बेचैनी, लघुभार हल्के, शस्य हरियाली, अपार बहुत और रव शोर। इसका संदर्भ पहले की तरह ही लिखा जाएगा। प्रसंग देख लीजिए। इसमें कवि ने बादल को विप्लव व शांति का प्रतीक मानकर उसका आह्वान किया है। कवि कहता है कि हे क्रांतिकारी बादल, तुम बार बार गर्जन करते हो तथा मूसलाधार बारिश करते हो। तुम्हारी व्रज के समान भयंकर आवाज को सुनकर संसार अपना हृदय थाम लेता है, अर्थात भयभीत हो जाता है। बिजली गिरने से आकाश की ऊंचाइयों को छूने की इच्छा रखने वाले ऊंचे पर्वत भी उसी प्रकार घायल हो जाते हैं जैसे रण क्षेत्र में व्रज के प्रहार से बड़े बड़े वीर शत्रु मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं। दूसरे शब्दों में कवि कह रहे हैं कि बड़े लोग या पूंजीपति ही क्रांति से प्रभावित होते हैं। इसके विपरीत छोटे पौधे हंसते हैं, वे उस विनाश से जीवन प्राप्त करते हैं। वे अपार हरियाली से प्रसन्न होकर हाथ हिलाकर तुझे बुलाते हैं। विनाश के शोर से सदा छोटे प्राणियों को ही लाभ मिलता है। दूसरे शब्दों में कह सकते हैं कि क्रांति से निम्न व दलित वर्ग को अपना अधिकार मिलता है। इसमें विशेष देखिए, कवि ने बादल को क्रांति और विद्रोह का प्रतीक माना है। कवि का प्रगतिवादी दृष्टिकोण व्यक्त हुआ है। प्रतीकात्मक का समावेश है। प्रकृति का मानवीकरण किया गया है। बार बार सुन सुन, हिल हिल, छत छत, खिल खिल में पुनरोक्ति प्रकाश अलंकार है तथा हाथ हिलने में अनुप्रास अलंकार है। हृदय थामना, हाथ हिलाना मुहावरों का सार्थक प्रयोग हुआ है। तत्सम शब्दावली युक्त खड़ी बोली है, वीरस है और मुक्तक छंद है। इससे भी संबंधित बच्चों प्रश्न और उत्तर जो काव्यांश से प्रश्न उत्तर बनकर आते हैं वो मैंने इसके दिए हैं, आप इसको पढ़ सकते हो और अपने यहाँ से प्रश्न उत्तर भी तैयार कर सकते हो। अगला काव्यांश देखिए। अटलिका नहीं है रे आतंक भवन, सदा पंख पर ही होता जर विलप प्रलावन। शुद्र प्रफुल्ल सलज से सदा छलकता नीर, रोग शोक में भी हंसता शैशव का सुकुमार शरीर। रुद्र कोश है शोध तोष, अंगना अंग से लिपटे भी आतंक अंक पर कांप रहे हैं धनी व्रज गर्जन से बादल, त्रस्त नयन मुख टाप रहे हैं। अब इसमें देखिए, अटालिका का मतलब अटारी या महल होता है, आतंक मतलब भय भवन का जो निवास होता है, यक कीचड़, प्लावन बाढ़, शुद्ध तुच्छ, प्रफुल्ल खिला हुआ या प्रसन्न, जलज कमल, नीर पानी, शोक दुख, शैशव बचपन, सुकुमार कोमल, रुद्र रुका हुआ, कोश खजाना, शुद्ध क्रुद्ध, तो शांति, अंगना पत्नी, अंग शरीर, अंग गोद, व्रज गर्जन, व्रज के समान गर्जन, त्रास्त भयभीत। इसका भी संदर्भ बच्चों पहले की तरह ही लिखा जाएगा। प्रसंग देखिए, इसमें कवि ने बादल को विलुप्त व क्रांति का प्रतीक मानकर उसका आह्वान किया है। कवि कहता है कि पूंजीपतियों के ऊंचे ऊंचे भवन मात्र भवन नहीं है, अपितु ये गरीबों को आतंकित करने वाले भवन हैं। ये सदैव गरीबों का शोषण करते हैं। वर्षा से जो बाढ़ आती है वह सदा कीचड़ से भरी धरती को ही डुबोती है। भयंकर जल प्लावन जैसे कीचड़ पर होता है यही जल जब कमल की पंखुड़ियों पर पड़ता है तो वह अधिक प्रसन्न उठता है। प्रलय से पूंजीपति वर्ग ही प्रभावित होता है। निम्न वर्ग में बच्चे कोमल शरीर के होते हैं तथा रोग व कष्ट की दशा में भी सदैव मुस्कुराते रहते हैं। वे क्रांति होने पर भी प्रसन्न रहते हैं। पूंजीपतियों ने आर्थिक साधनों पर कब्जा कर रखा है। उनकी धन इकट्ठा करने की इच्छा अभी भी नहीं भरी। इतना धन होने पर भी उन्हें शांति नहीं है। वे अपनी प्रियाओं से लिपटे हुए फिर भी बादल की गर्जना सुनकर कांप रहे हैं। वे क्रांति की गर्जन सुनकर भय से अपनी आंखें बंद किए हुए हैं तथा मुंह को छिपाए हुए हैं। विशेष देखिए, कवि ने पूंजीपतियों के विलासी जीवन पर कटाक्ष किया है, प्रतीकात्मक भाषा का प्रयोग किया है, तत्सम शब्दावली युक्त खड़ी बोली है, पंख पर अंग अंगना आतंक अंग में अनुप्रास अलंकार है, मुक्तक छंद है। और इससे संबंधित भी प्रश्न उत्तर मैंने आपको दिए हैं, आप यहाँ से पढ़कर अपने तैयार कर सकते हैं। जीर्ण भाव है, क्षीण शरीर है, तुझे बुलाता कृषक अधीर है, हे विप्लव के वीर, चूस लिया है उसका सार, हाड़ मात्री है आधार, हे जीवन के पारावार। देखिए इसमें संदर्भ आप वैसे लिखेंगे बच्चों, प्रसंग जो है आपका है वही लिखा जाएगा कि क्रांति का प्रतीक मानकर उसका बादल जो है आह्वान कर रहे हैं। कठिन शब्द देख लीजिए, जीर्ण मतलब पुरानी या शिथिल, जो पुरानी चीज़ें हो चुकी हैं, भव मतलब बुझा, क्षीण मतलब कमजोर, कृषक मतलब किसान, अधीर व्याकुल, विलप विनाश, सार प्राण मतलब सार का मतलब प्राण, हाड़ मात्र केवल हड्डियों का ढांचा होता है, पारावर मतलब समुद्र। तो इसमें देखिए व्याख्या कवि क्या कहता है कि हे विप्लव के वीर, शोषण के कारण किसानों की बाहें शक्तिहीन हो गई हैं, उसका शरीर कमजोर हो गया है, वे शोषण को खत्म करने के लिए अधीर होकर तुझे बुला रहा है। शोषकों ने उसकी जीवन शक्ति छीन ली है, उसका सार तत्व चूस लिया है, अब वह हड्डियों का ढांचा मात्र रह गया है। हे जीवनदाता, तुम बरस कर किसान की गरीबी को दूर करो, क्रांति करके शोषण को समाप्त करो। इसमें विशेष देखिए, कवि ने किसान की दयनीय दशा का सजीव चित्रण किया है, विद्रोह की भावना का वर्णन किया है। क्षीण शरीर में अनुप्रास अलंकार तथा काव्यांश में मानवीकरण अलंकार है, तत्सम शब्दावली खड़ी बोली है, मुक्तक छंद है, संबोधन शैली का प्रयोग है, चित्रात्मक शैली है। इससे संबंधित भी प्रश्नोत्तर बच्चों जो काव्यांश पर आधारित प्रश्नोत्तर आते हैं वो मैंने आपको दिए हैं, आप इसे तैयार कर सकते हो। इसके अलावा मैंने काव्य सौंदर्य पर आधारित प्रश्नोत्तर और आपकी पाठ्य पुस्तक से संबंधित प्रश्नोत्तर अपनी वेबसाइट Bhasha Gyan डॉट कॉम पर डाल रही हूँ, आप वहाँ से अपने नोट्स तैयार कर सकते हैं। आपको ये कविता कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।